दोस्तो आपने वकीलों को तो देखा ही होगा जो कि बिलेक कलर की कोट फेन कर नियालाय में केस लड़ते रहते हैं तो दोस्तो कभी ने कभी आपके दिमाग में ये सवाल आया होगा कि उनका जो कोट होता है वो बिलेक कलर का ही क्यूं होता है वे बिलेकलर की कोट ही क्यों पहनते हैं तो दोस्तों आज मैं इसके बार में आपसे बात करने वाला हूँ तो दोस्तों मैंने पांच परमुक कारणा को डून निकाला है जिस कारण से हुए बिलेकलर की कोट पहनते हैं तो चलिए विनादरी की उन फांच पर्वुक कारण को जान लेते हैं तो दोस्तों वकील की बेस भूसा में बदलाओ सन 1600 के बाद आया इससे पहले वकील काले रंग के कोट नहीं पहनते थे तो यहाँ पर जो सबसे पहला कारण है वह यहाँ है कि सन 1637 में उनके सामने वकीलों के सामने एक परस्ताव रखा गया जिसमें नियाइदीस और वकीलों को जनता से अलग दिखना था और इसके लिए उनको काले रंग के कोट को पहनना पड़ा तो दोस्तों यहाँ पर दूसरा कारण यह है कि सन 1694 में कुईन मेरी जो कि उस टाइम में इंगलेंड की कुईन हुआ करते थी उसकी बिमारी के चलते मृत्य हो गई तब उसके पिता राजा विलियम्स जो कि उस टाइम में इंगलेंड का राजा हुआ करते थे उन्होंने सभी नियाइदीसू और वकीलों को सरवजनिक सोक मनाने के लिए काले रंग का कोट को पहनने का आदेस दिया और उसके बाद से काले रंग का कोट पहनने के परता चली आ रही है जो आज तक जारी है और दोस्तों यहाँ पर तिसरा करण यह है कि काले कोट की ड्रेस वकीलों में अनुसासन और आतमिस्वस का प्रतिक माना जाता है और ये ड्रेस वकीलों को एक अलग पहचान दिलाती है तो दोस्तों यहाँ पर चवता कारण यह है कि काला रंग दृष्टी हिंता का प्रतिक होता है इसलिए कानौन को अंधा माना जाता है चूकि दृष्टी हिंविक्ति कभी पचपात नहीं कर सकता इसलिए वकील काला कोट पहनते हैं ताकि वह भी दृष्टी हिंविक्ति की तरह बीना कोई पचपात की सच्चाई के लिए लड़ सके जिससे कोट में सच्चाई को बढ़ावा मिल सके यहाँ पर पांचुअ कारण यह है कि कोट में जब वकीली आपास में बहस करते रहते हैं तो उइस सच्च्च क्याश में काला कोट पहनने से वकील की गर्मी सेहन करने की सकती बढ़ जाती है तो दोस्तों अब आप जान चुके होंगे कि वह किल क्यूं काले रंग के खोट को पहनते हैं तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से काफी कुछ सीखने को जरूर मिलाओगा और आप इस वीडियो को इंजय जरूर की होंगे और इसे इंट्रेस्टिंग वी कुछ सीखने के अपकोड़ मिलाओगा पीडियो कि वीडियो कि यह रेखाण प्रोके झापकशी कुछ स mercy.